हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Quicker Study में। माइक माल बेस्ट। इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों आपका यहाँ पर Indian Army technical का दोस्तों क्वेश्चन पेपर कराऊंगा। ये आपका दोस्तों ARO Gaya का है 29 अप्रैल 2018 का। और क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल ही जेन्युइन है, क्योंकि वहां अभ्यर्थियों ने जो एग्जाम दिए थे उन्होंने ये हमें क्वेश्चन प्रोवाइड कराए हैं। और यहाँ पर शुरू करने से पहले एक दरख्वास्त करना चाहेंगे, यदि आपने दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा दोस्तों हमारे वीडियो को प्रथम पाने के लिए, क्योंकि दोस्तों आपको यहाँ पर रोज ही मिलती है आर्मी के आधार पर नई नई जानकारियां दोस्तों, और हर एक एग्जाम के आधार पर नए नए टॉपिक। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए, और वीडियो को आप इत्मीनान से यहाँ पर देखिएगा दोस्तों और इनके जवाब दीजिएगा। इससे आपको पता लग पाएगा दोस्तों कि आपकी तैयारी किस तरह की है। देखिए पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पर क्या है, भारत का सबसे बड़ा पवित्र हिंदू ग्रंथ कौन सा है? ये आपका रामायण है, या महाभारत है, या मेघदूत है, या रामचरित मानस है? दोस्तों ये आपका हो जाएगा महाभारत। दोस्तों महाभारत आपका साहित्य कोश में, विश्व के साहित्य कोश में दोस्तों सबसे बड़ा ग्रंथ के रूप में यहाँ पर है दोस्तों। इसी के अंदर गीता भी आती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, टीपू सुल्तान की मृत्यु कब हुई थी? 1459 में, या 1522 में, या 1799 में, या 1759 में? दोस्तों ये हुई थी 4 मई 1799 में हुई थी। ऑप्शन नंबर आपका सी वाला सही हो जाएगा। श्रीरंगा पटना में दोस्तों इनकी मृत्यु हुई थी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, ताशकंद समझौता किसके मध्य हुआ था? भारत पाक के, या भारत चीन के, या चीन अमेरिका के, या कोई नहीं? दोस्तों ये होगा भारत पाक के मध्य हुई थी। और ये दोस्तों आपका कब हुआ था? 1966 में हुआ था दोस्तों। और इसका उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य था कि भारत और पाक अपनी शक्तियों का प्रयोग नहीं करेंगे और शांतिपूर्वक ढंग से हर एक समझौता करेंगे। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, राज्यसभा का सभापति कौन होता है दोस्तों? मतलब मुखिया कौन होता है ये आपको यहाँ पर बताना है। प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति या कोई नहीं? दोस्तों ये आपका होता है उपराष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर आपका सी वाला। तो वर्तमान में कौन होंगे? वेंकैया नायडू, श्री वेंकैया नायडू। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, दलाल स्ट्रीट कहाँ है? ये आपका कलकत्ता में, या जयपुर में, या मुंबई में, या लंदन में? दोस्तों ये आपका यहाँ पर है मुंबई में दोस्तों। दलाल स्ट्रीट कहें या फिर आप कहें दलाल पथ। दोस्तों आपका यहाँ पर क्या होता है? स्टॉक एक्सचेंज का पथ होता है, स्थान होता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, पृष्ठ तनाव का मात्रक क्या है? दोस्तों यहाँ पर देखिए, पृष्ठ तनाव के बारे में पहले आपको पता होना चाहिए। यह दोस्तों एक द्रवों का महत्वपूर्ण गुण होता है जिसके कारण द्रव यहाँ पर गोलाकार आकृति में रहते हैं। दोस्तों आपने देखा होगा पानी की बूंद यहाँ पर गोलाकार पृष्ठ में गोलाकार रूप में रहती है, तो इस पर अंदर की ओर लगने वाला जो बल होता है वही क्या होता है, एक तनाव होता है। तनाव कहें या फिर आप कहें अंदर को लगने वाली एक ऊर्जा। तो दोस्तों यहाँ पर इसका आपको मात्रक बताना है, कैंडेला, न्यूटन प्रति मीटर, या मीटर बटे सेकंड स्क्वायर, या न्यूटन। दोस्तों ये आपका होगा न्यूटन प्रति मीटर, क्योंकि दोस्तों आपका पृष्ठ तनाव बराबर होता है आपका एफ अपॉन एल, मतलब लंबाई के एकांक लंबाई में लगने वाला दोस्तों बल, तो यही आपका क्या होगा, पृष्ठ तनाव। तो बल का क्या हो गया, न्यूटन, और लंबाई का मीटर, तो न्यूटन बट्टे मीटर। और यहाँ पर देखिए मीटर प्रति सेकंड होता है आपका त्वरण का, और न्यूटन आपका बल का, और कैंडेला आपका ज्योति तीव्रता का मात्रक कैंडेला। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, लेंज का नियम किससे संबंधित है? दोस्तों आपने फैराडे का नियम पढ़ा होगा। फैराडे ने बताया था दोस्तों चुंबकीय प्रेरण से धारा उत्पन्न होती है। यहाँ पर जब हम कुंडली और चुंबक के मध्य यहाँ पर अपेक्षित गति करते हैं तो धारा उत्पन्न होती है, लेकिन दोस्तों धारा की दिशा वहां पर उन्होंने नहीं बताई थी। तो यहाँ पर लेंज के नियम के द्वारा दोस्तों हमें धारा की दिशा पता लगती है। तो ये किससे संबंधित है? ये दोस्तों आपका विद्युत चुंबकीय प्रेरण से, या क्रिया प्रतिक्रिया से, या संवेग संरक्षण से, या कोई नहीं। ये आपका दोस्तों विद्युत चुंबकीय प्रेरण से संबंधित है, क्योंकि विद्युत चुंबकीय प्रेरण के कारण ही दोस्तों धारा उत्पन्न होती है। इन्होंने बताया था कि प्रेरित धारा की दिशा सदा ऐसी होती है जो उसके कारण का विरोध करती है जिसके कारण वो उत्पन्न हुई है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, हुक्स का नियम किसके समानुपाती है, या फिर आपका अनुक्रमानुपाती है, या आपका दोस्तों विकृति के, बल के, संवेग के, या कोई नहीं। या आपका दोस्तों विकृति के हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन आपका इस तरह भी आ सकता है कि हुक्स के नियम के अनुसार प्रतिबल किसके अनुक्रमानुपाती होता है। आपने देखा होगा दोस्तों प्रतिबल मतलब जो हम बल लगाते हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए इनके अकॉर्डिंग क्या था, प्रतिबल समानुपाती होता है विकृति के, विकृति के, क्योंकि इन्होंने बताया था जब भी हम कोई वस्तु पर बल लगाते हैं, धातु पर बल लगाते हैं, आपने देखा होगा, तो उसकी लंबाई में या फिर उसके आयतन में जो भी परिवर्तन होगा वो क्या कहलाता है, वो विकृति कहलाता है। और यहाँ पर प्रतिबल जो है, जितना भी प्रतिबल लगाएंगे उसी के अनुसार यहाँ पर विकृति उत्पन्न होती है या बिगड़ाव उत्पन्न होता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, ध्वनि की चाल किसमें कम होती है? ये क्वेश्चन बहुत ही मशहूर है क्वेश्चन। यहाँ पर ठोस में, द्रव में, या गैस में, या कोई नहीं। दोस्तों ये आपका यहाँ पर हो जाएगा गैस में। गैसों में ध्वनि की चाल सर्वाधिक कम होती है। और यहाँ पर दोस्तों निर्वात में ध्वनि गमन नहीं करती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, सबसे ठोस अम्ल कौन सा है? अब यहाँ पर देखिए अम्लों और क्षारों में आपने देखा होगा, ये दोस्तों यहाँ पर ठोस, सीमांत और मृदु होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं यहाँ पर, ये दोनों का वर्गीकरण किया गया है। अब यहाँ पर आपको बताना है कि ठोस अम्ल कौन से होते हैं। यहाँ पर एच पॉजिटिव या एफ ई टू पॉजिटिव या ए जी पॉजिटिव या ओ एच नेगेटिव। दोस्तों यहाँ पर देखिए ये आपका यहाँ पर सबसे ठोस अम्लों में एच पॉजिटिव आता है और एफ ई टू पॉजिटिव दोस्तों आपका सीमांत में आता है। सीमांत मतलब जो आपके मिडल होते हैं, जो आपके यहाँ पर ठोस और मृदु के बीच के होते हैं उन्हें सीमांत बोलते हैं। और ए जी पॉजिटिव दोस्तों आपका मृदु में आता है, मृदु अम्ल में आता है। और नेगेटिव दोस्तों आपका काहे में आएगा, ये आपका क्षार में आता है। और यदि हम ओ एच नेगेटिव की बात करते हैं तो ये दोस्तों आपका यहाँ पर प्रबल या फिर आपका कठोर क्षार में आता है। नेगेटिव का मतलब क्षार, पॉजिटिव का मतलब अम्ल। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, परमाणु बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? बहुत ही बार पूछा जाता है ये, नाभिकीय संलयन, नाभिकीय विखंडन या ऊर्जा संरक्षण या कोई नहीं। दोस्तों ये आपका यहाँ पर नाभिकीय विखंडन पर कार्य करता है। और यहाँ पर जो हाइड्रोजन बम होता है दोस्तों वो आपका नाभिकीय संलयन पर कार्य करता है।
तो यहां पर आपका ऑप्शन नंबर बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, अमोनिया क्या है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए अमोनिया क्या है, ये आपका अम्ल है, क्षार है या लवण है या फिर कोई नहीं। आपको प्रवृत्ति बतानी है क्या है। ये दोस्तों आपका एक क्षार होता है। दोस्तों यहाँ पर अमोनिया जो होती है एक रंगहीन प्रबल गंध वाली गैस होती है और ये क्षारीय प्रकृति की होती है, तो ये आपको यहाँ पर याद रखना है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, एल्यूमिनियम का मुख्य स्रोत या फिर आप कहें अयस्क क्या है। दोस्तों यहाँ पर देखिए अयस्क मतलब जिनसे हम एल्यूमिनियम को या फिर आप कहें धातुओं को प्राप्त करते हैं उन्हें हम दोस्तों अयस्क कहते हैं, क्योंकि धातुएं हमारी मूल अवस्था में नहीं पाई जाती, उनको हम बाद में अलग करके बनाते हैं। अब यहाँ पर देखिए आपको एल्यूमिनियम का अयस्क बताना है तो बॉक्साइट होगा, एल्यूमिना होगा, बोरेक्स होगा या फिर मैग्नेसाइट होगा। दोस्तों ये आपका यहाँ पर होता है बॉक्साइट। बॉक्साइट में सर्वाधिक एल्यूमिनियम पाया जाता है। और यहाँ पर देखिए बोरेक्स काय का होता है, ये आपका सोडियम का होता है और मैग्ने मैग्नेसाइट आपका मैग्नीशियम का होता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, एक सेल का शुद्ध ईएमएफ मापने के लिए किसका प्रयोग होता है। दोस्तों यहाँ पर देखिए सेल का शुद्ध ईएमएफ मतलब इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स आपको मापना है तो आप किसका प्रयोग करते हैं। ये आपका दोस्तों पोटेंशियोमीटर या गैल्वेनोमीटर या अमीटर या वोल्टमीटर। ये दोस्तों आपका पोटेंशियोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। गैल्वेनोमीटर, अमीटर, वोल्टमीटर दोस्तों धारा को और विभवांतर को मापने के लिए प्रयुक्त होते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, नींबू में कौन सा अम्ल पाया जाता है। ये क्वेश्चन आपका यहाँ पर अवश्य आता है दोस्तों। नींबू में यहाँ पर ऑक्सैलिक या साइट्रिक या लैक्टिक या मैलिक। दोस्तों ये आपका हो जाएगा साइट्रिक। नींबू में कहें या फिर आप कहें संतरे में, दोनों में ही साइट्रिक अम्ल होता है। ऑक्सैलिक अम्ल दोस्तों काहे में होता है, ये आपका टमाटर में होता है। और लैक्टिक अम्ल काहे में होता है दोस्तों, ये आपका दूध में या फिर आप कहें दही में, दोनों में ही लैक्टिक अम्ल होता है, क्योंकि लैक्टोबैसिलस नाम के जीवाणु के कारण यहाँ पर होता है। मैलिक दोस्तों ये आपका सेब में होता है, मैलिक एसिड। तो ये आपको यहाँ पर याद रखने हैं, सभी के जितने भी आपके यहाँ पर अम्ल होते हैं मुख्य मुख्य, उनको आपको याद रखना है। और यहाँ पर देखिए नींबू में कौन सा विटामिन आता है, कभी आपका विटामिन वाला भी आता है, तो नींबू में यहाँ पर विटामिन सी की मात्रा होती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, सूर्य से आने वाली यूवी अर्थात दोस्तों अल्ट्रावायलेट जो आपकी पराबैंगनी किरणें होती हैं उनको कौन रोकता है? ये बादल या ओजोन परत या वायु या फिर कोई नहीं। दोस्तों ये आपका हो जाएगा ओजोन परत। दोस्तों ओजोन परत यहाँ पर आपको पता होगा ओ थ्री जिसका फॉर्मूला होता है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी वाला सही हो जाएगा। दोस्तों वो क्वेश्चन आपके जीके और जीएस के क्वेश्चन थे। अब कुछ मैथमेटिक्स के भी क्वेश्चन हमें मिले हैं दोस्तों, उनको हम आपको बताएंगे। देखिए एक क्वेश्चन आपका आया था अंडर रूट 1.21 का मान क्या होगा। देखिए दोस्तों आप यहाँ पर हमेशा हम पहले आपको बता चुके हैं वर्गमूल जब भी आपको निकालना होगा दशमलव को आप पहले हटा देंगे, तो ये आपका वन टू वन बन गया, जिसका आपका वर्गमूल क्या होता है, इलेवन होता है। अब आप क्या करेंगे, आपका दो स्थानों पर लगा है तो आप बाहर निकाल के एक स्थान पर लगा देते हैं, तो यही आपका आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए आपको दिया है three under root five two one को सरल कीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए यदि आप देखेंगे ये नंबर आपका पूर्ण वर्गमूल होगा, पूर्ण वर्ग होगा तो आप डायरेक्ट निकाल लेंगे, लेकिन आपका पांच सौ बारह एक पूर्ण वर्ग नहीं है। तो आप क्या करते हैं, इससे दोस्तों आप फैक्टर करेंगे तो ये आपका यहाँ पर देगा, इस तरह आपका आएगा। फिर आप दोबारा करेंगे तो ये दोस्तों आपका सोलह का होता है, क्योंकि सोलह गुणा सोलह आपका दो सौ छप्पन होता है। तो ये आपका यहाँ पर निकल के आ गया, अंडर रूट के अंदर आपका क्या आ गया, सोलह गुणा सोलह गुणा दो, ये आपका दोस्तों ये आ गया और बाहर आपका थ्री है। तो आप क्या करेंगे, सोलह को बाहर निकाल लेंगे, जोड़ा बन गया तो सोलह गुणा तीन और अंडर रूट के अंदर दो आपका बचा, तो सोलह दूनी बत्तीस, सोलह तीन अड़तालीस हो गया आपका और अंडर रूट दो। तो यही दोस्तों आपका सरलतम रूप आपका निकल के आ गया। तो ऑप्शन नंबर आपका बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, क्वेश्चन आपका आता है द्विघात समीकरण से। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए x square plus b x plus c आपका यहाँ पर इसका स्टैंडर्ड फॉर्म होता है। अब देखिए आपको इसी का सोल्यूशन आपका निकालना आना चाहिए, क्योंकि आपका वहां पर द्विघात समीकरण में क्या आता है, आपको मान ज्ञात करने पड़ते हैं एक्स के, या फिर आपको मूल निकालने पड़ते हैं यहाँ पर एक्स के। तो आप इजीली यहाँ पर सॉल्व कर लेंगे, क्योंकि दोस्तों हम इनके दो तीन एक टॉपिक को बता चुके हैं द्विघात समीकरण के, आप चाहें तो उनको देख सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर देखिए क्वेश्चन आपका आया था औसत से। अब देखिए आपको औसत में क्या करना होता है, एवरेज इक्वल टू आपका होता है, औसत बराबर क्या होता है आपका, आंकड़ों की, आंकड़ों का योग, योग मतलब आपका सम बट्टे आंकड़ों की संख्या मतलब उनका नंबर। तो इनमें देखिए आपको दो, तीन क्वांटिटियां हैं आपकी, तीन राशियां होती हैं, इनमें आपको दो दी रहती हैं और एक आपको निकालनी होती है। कभी आपको सम दिया गया होगा, कभी आपको नंबर दिए गए होंगे, कभी आपको औसत दिया गया होगा। तो इन्हीं में आपको यहाँ पर निकालना होता है। एक आपका दोस्तों शंकु के आधार पर क्वेश्चन आया था। अब देखिए शंकु में आपका क्या होता है, शंकु आपका इस तरह का होता है जिसमें आपकी ये तिर्यक ऊंचाई होती है, ये आपकी ऊंचाई होती है और ये आपकी त्रिज्या आर होती है। अब देखिए इसके आधार पर एक आपका होता है वक्र पृष्ठ जिसमें आपका पाई आर एल फॉर्मूला होता है। एक आपका होता है संपूर्ण पृष्ठ जिसमें आपका pi R L plus R, यहां पर ये हो गया आपका। एक आपका होता है आयतन, आयतन में आपका one upon three pi R square H. Pi R square H आपका क्या होता है, ये आपका बेलन का आयतन होता है और बेलन का तीसरा हिस्सा जो आपका होता है वो आपका शंकु होता है। और एक आपका दोस्तों यहाँ पर आया था त्रिकोणमिति का क्वेश्चन। तो त्रिकोणमिति में भी आपको यहाँ पर इनके गुण, इनकी प्रॉपर्टीज आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए और आप इजीली निकाल लेंगे। तो दोस्तों ये था आपका यहाँ पर क्वेश्चन पेपर जो आपका यहाँ पर आया था टेक्निकल में, और हमने अधिकांश क्वेश्चन आपको बता दिए, कुछ क्वेश्चन यहाँ पर रह गए होंगे, कोशिश करेंगे हमें मिल जाएंगे, हम आपको बताएंगे और भी इस तरह के क्वेश्चन को हम लगातार आपको बताए जाएंगे। हमारे साथ ही बने रहेगा। ओके, thanks, जय हिंद, जय भारत।